Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि हम सबको पता है, नीट 23 एग्जाम के लिए दो महीने का समय शेष बचा है और नीट 23 एग्जाम में Selection के लिए Time Management बहुत ही जरूरी है। अगर आपने एग्जाम के दौरान थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स को अच्छी तरह से मैनेज कर लिया तो आपके Selection को कोई नहीं रोक सकता। मैंने ये अक्सर देखा है कि कम तैयारी में स्टूडेंट ज्यादा तैयारी वाले स्टूडेंट से Time Management में अगर बेहतर है तो कम तैयारी वाले स्टूडेंट तैयारी कम होने के बावजूद भी उसका Selection हो जाता है। और इस Time Management के लिए, प्रैक्टिस के लिए एग्जाम से दो महीने पहले का ही टाइम बेहतर होता है। अभी आपको Time Management की प्रैक्टिस करनी है। अब मैं आपको बताता हूं कि इसकी प्रैक्टिस कैसे करें। देखिए, एग्जाम के दौरान आपको 200 मिनट्स मिलेंगे और 200 क्वेश्चंस होंगे। इसमें फिजिक्स के 50 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन, बॉटनी के 50 और जूलॉजी के 50 क्वेश्चंस रहेंगे। अब आपको सबसे पहले बायोलॉजी अटेम्प्ट करनी है। आप जानते हैं बायोलॉजी ही टाइम कवर करवाती है, टाइम सेविंग करवाती है, इसलिए आप बॉटनी और जूलॉजी को 50 से 55 मिनट्स के बीच में सॉल्व कर लें। केमिस्ट्री के लिए 60 से 65 मिनट्स का और फिजिक्स के लिए 60 से 70 मिनट्स के बीच का समय रखें और लास्ट के 20 मिनट्स ओएमआर फिल करने के लिए बचा कर रखें। ये टाइम आप अपनी तैयारी के अकॉर्डिंग सेट करें। जैसे किसी स्टूडेंट की फिजिक्स स्ट्रॉन्ग है तो वो फिजिक्स के लिए 5 मिनट्स बायो और केमिस्ट्री में एडजस्ट कर सकते हैं। ये तो हो गई एग्जाम के टाइम सेट करने की बात, मगर इसकी प्रैक्टिस आपको अभी इन्हीं दो महीने में करनी है। आप जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करें या फिर टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस करें, एग्जाम के अकॉर्डिंग ही करें। आप ये सोचकर प्रैक्टिस करें कि जैसे आप एग्जाम हॉल में पेपर सॉल्व कर रहे हैं। अगर आपका टेस्ट सीरीज में टाइम मैनेज हो जाएगा तो आपको एग्जाम के लिए एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आप टाइम से पहले ही पेपर सॉल्व कर लेंगे। मैंने अक्सर देखा है कि ज्यादातर स्टूडेंट टेस्ट की जो प्रैक्टिस है टाइम के अकॉर्डिंग नहीं करते हैं और एग्जाम हॉल में वो किसी किसी क्वेश्चन में ज्यादा समय दे देते हैं और बाद में हड़बड़ाहट के कारण क्वेश्चन छोड़ देते हैं। अब जो एम ओ एम आर आपको फिल करनी है वो 20 मिनट्स का समय रखेंगे आप उसके लिए, उसमें ओ एम आर तसल्ली से फिल करना है। क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चन का सीरियल नंबर चेक करके ओ एम आर में फिल करें, क्योंकि अगर एक बार आपने ब्लैक राउंड कर दिया तो उसमें करेक्शन करने का कोई ऑप्शन नहीं रहता है।
वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा, आप Time Management की अभी से प्रैक्टिस शुरू कर दें। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उसको उलझकर उसमें ज़्यादा समय बर्बाद ना करें। हर एक सब्जेक्ट का टाइम सेट कर लें। इस एग्जाम में ज़्यादा हड़बड़ाने और डरने की जरूरत नहीं है, समय बहुत है। तसल्ली के साथ में बिना टेंशन के एग्जाम दें, लेकिन इसकी प्रैक्टिस अभी से शुरू कर दें। अभी जो भी आपको टेस्ट देना है वो ये सोच के टेस्ट देना है कि आप एग्जाम हॉल में ही नीट 23 का टेस्ट दे रहे हैं। ढेर सारी प्रैक्टिस करें, बार-बार प्रैक्टिस करें, आप अवश्य सफल होंगे। Best of luck.